स्टूडेंट्स, तो जैसा कि आपको मालूम है कि हमने HP Allied Services Previous Year Question के एनालिसिस की एक सीरीज चलाई है। तो आज हम जिसके अंदर पॉलिटी के क्वेश्चन जो हैं वो डिस्कस करेंगे। जितने भी पिछले चार सालों के अंदर एचपी अलाइड के अंदर पॉलिटी के क्वेश्चंस आए हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर हम 2019 के अंदर 10 क्वेश्चन जो है पॉलिटी के डिस्कस करेंगे, 2018 के 20 क्वेश्चंस, 17 के अंदर 9 और 2016 के अंदर अगेन 20 क्वेश्चंस एंड अराउंड 59 क्वेश्चन जो है हम टोटल इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। यहाँ से स्टूडेंट्स हमें एक रिपीटेड टॉपिक्स का पता चलेगा और उन उन टॉपिक्स के अकॉर्डिंग जो है हम अपनी प्रेपरेशन जो हैं आगे कंटिन्यू करेंगे। पार्ट वन के अंदर आपको मालूम है कि हमने जियोग्राफी के जितने भी क्वेश्चंस जो हैं एचपी अलाइड में आज तक आए हैं पिछले चार सालों के अंदर, वो हमने उस वीडियो के अंदर सारे कवर किए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं 2019 से। तो 2019 के अंदर जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि which amendment to the constitution of India transfer the subject. देखो एजुकेशन जो है पहले स्टेट लिस्ट में हुआ करता था, फिर इसको कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया गया। तो ये कौन सी अमेंडमेंट से? तो ये अमेंडमेंट की गई थी फोर्टी सेकेंड। आपको मालूम है कि फोर्टी सेकेंड अमेंड को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, ठीक है। 1976 के अंदर ये अमेंडमेंट की गई थी। अच्छा, ये वाला इंपॉर्टेंट है कि काफ़ी बार एग्जाम के अंदर पूछते हैं। जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि एग्रीकल्चर, ट्रेड और पुलिस, ये किस में आते हैं? स्टेट लिस्ट के अंदर। और कंकरेंट के जो इंपॉर्टेंट हैं फॉरेस्ट, एजुकेशन एंड मैरिज वाले जो सब्जेक्ट्स हैं वो किस में आते हैं? वो आते हैं कंकरेंट लिस्ट के अंदर। और यूनियन लिस्ट वाले थोड़ा रिलेटिवली आसान होते हैं गेस करना, जैसे डिफेंस हो गया, जो मेजर सब्जेक्ट्स होते हैं वो आपकी यूनियन लिस्ट के अंदर आते हैं। और देखिए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के अंदर साइड में यहाँ पर हमने लिखा है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के अंदर जो है स्टेट लिस्ट से कंकरेंट लिस्ट के अंदर पांच सब्जेक्ट्स को ऐड किया था, ठीक है, जिसमें से एक तो हमने देख लिया एजुकेशन को, और दूसरा फॉरेस्ट देख लिया, और तीसरा protection of wild animals and birds. तो ये दो तीन अगर आपके ध्यान में रहेंगे तो इसके अराउंड अगर क्वेश्चन कभी एग्जाम के अंदर आए तो आप जो है ठीक कर पाएंगे। Then come to the next question, which of the following statement is not correct in relation to the electoral bonds. तो देखिए इलेक्टोरल बॉन्ड्स अभी काफ़ी न्यूज़ के अंदर था, तो बहुत चांसेस हैं कि फिर से इसके ऊपर जो है क्वेश्चन जो है बन जाए। तो इसके अंदर तो हम देख सकते हैं कि डी स्टेटमेंट्स जो है वो रॉन्ग है। देखिए इसके बारे में आप ये जान लीजिए कि कब लॉन्च हुए थे, 2018 के अंदर इनको लॉन्च किया था। ओनली एसबीआई जो बैंक है वही इनको इशू कर सकता है। और ये कितने दिन के लिए वैलिड रहते हैं? ये रहते हैं वैलिड फिफ्टीन डेज़, मतलब आफ्टर the issuance of, जैसे इशू कर दिया उसके पंद्रह दिन के बाद इनको जो है आपको वैलिडिटी पीरियड रहता है, उसके बाद ये जो है एक्सपायर हो जाते हैं। तो बाकी इलेक्ट्रल बॉन्ड्स को आप अच्छे से देखिएगा, बहुत सारे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेक्शन 29 ए जो रिप्रेजेंट Representation of people act 1951 का जो एक्ट सेक्शन है 29 ए, वहाँ पर कौन इसको जो है इशू कर सकता है, जिनके जिस पार्टी के पास जो है एक परसेंट वोट यानी कि लोकसभा के पास है या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में है, तो वो पार्टी जो है इसके लिए एलिजिबल है जिनके इन दोनों में क्राइटेरिया जो है फुलफिल है। तो आइए उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। Recently NITI Aayog pitch the idea of circular economy, what does it suggest. तो देखिए सर्कुलर इकोनॉमी का क्या मतलब रहता है कि मैन्युफैक्चरिंग, कंजप्शन, रिसाइकल और रीयूज, मतलब एक ये सर्कल रहता है जहाँ पर जो है मतलब चीज़ों को आपने आ, फिर से री रीयूज़ करना है ना, रिसाइकल करना है, रीयूज़ करना है। तो इसके लिए आप ऑप्शन देखिए कौन सी ऑप्शन जो है ज़्यादा करेक्ट है। तो इसका C option would be recycle, reuse and already once used material. Okay, so C option is right answer. Then come to the next question. Which schedule of the Indian Constitution contains the names of the state and their territory uh, details? तो right answer is first schedule. तो शेड्यूल्स काफ़ी बार पेपर में पूछते हैं आपसे, तो जो अब की बार काफ़ी न्यूज़ के अंदर है शेड्यूल वो है आपका सिक्स शेड्यूल जो है काफ़ी स्टेट न्यूज़ में है, क्योंकि आपको मालूम है लद्दाख जो है सिक्स शेड्यूल की डिमांड कर रहा है। तो देखिए फिफ्थ शेड्यूल और सिक्स शेड्यूल में क्या डिफरेंस है। फिफ्थ शेड्यूल में टोटल टेन स्टेट्स हैं, सिक्स शेड्यूल में टोटल फोर स्टेट्स हैं। फिफ्थ शेड्यूल के अंदर जो स्टेट्स <clears throat> रहते हैं जहाँ पे ना लोग काफ़ी ज़्यादा प्रिमिटिव है, मतलब प्रिमिटिव तो दोनों में रहेंगे, लेकिन सिक्स्थ में जो बहुत ज़्यादा प्रिमिटिव रहेंगे, ठीक है। बोलने का मतलब है इस फिफ्थ में जो बैकवर्ड एरियाज हैं वो रहेंगे, लेकिन सिक्स शेड्यूल में उन एरियाज़ को इंक्लूड किया जाता है जो काफ़ी एक्सट्रीमली बैकवर्ड हैं, यानी कि अभी भी पुराने लाइफस्टाइल से जी रहे हैं, मतलब मेन स्ट्रीम के अंदर जो है अभी इनकॉर्पोरेट नहीं हो पाए अच्छे से। तो जिसके अंदर आप स्टेट्स याद रखिएगा, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये चार स्टेट्स जो हैं सिक्स शेड्यूल के अंदर ऐड हैं। और चलिए आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं। Which article of Indian Constitution reads it would be the responsibility of the union to safeguard the state from the external threat and internal disturbance. तो राइट आंसर इज 353। और देखिए 356 के अंदर आपके बारे में प्रेसिडेंट रूल के बारे में दिया गया है, you know. 352 के अंदर नेशनल इमरजेंसी जो आज तक तीन बार इंडिया के अंदर लगी है, और फाइनेंशियल इमरजेंसी जो 360 आर्टिकल में मेंशन जो कभी नहीं लगी। और ये एग्जाम एक बार पूछा गया है कि how many times financial emergency has been, मतलब कितनी बार लगी है इंडिया के अंदर, तो एक बार भी नहीं लगी। Next, bankruptcy and insolvency code enacted by the Parliament of India in year 2016 was based on the report by, तो right answer is T K Viswanathan committee. Next question, national commission for social and educational backward class से है जो कि 2017 के अंदर बना था। तो you can see its right answer is option one and three कि इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला है। ओके, it's true. और इसके अंदर जो है आपका 338 बी क्लॉज जो है इसके अंदर ऐड किया गया था। Then come to the next question, which of the following committee of the parliament is concerned with the regulatory and economy of the expenditure. So right answer is public account Committee, ठीक है। तो इसमें आप बताइए कि पब्लिक अकाउंट कमेटी में कितने मेंबर्स रहते हैं, और बाकी कमेटी ऑन प्रिविलेज जो है उसके अंदर टोटल फिफ्टीन मेंबर्स रहते हैं, जो कि ब्रीच ऑफ प्रिविलेज, जो एम पीज़ को प्रिविलेजेस मिली होती है उनके अंदर अगर कि, किसी प्रिविलेज के अंदर ब्रीच होती है तो उसके लिए कमेटी ऑन प्रिविलेज जो है बनाई जाती है। बाकी सारी कमेटीज इंपॉर्टेंट है, आगे इसी वीडियो के अंदर हम इन कमेटीज़ को डिस्कस करेंगे। Which of the following recommended the abolition of IAS, IPS and all other all India services? तो right answer is Rajamannar commission जो है उन्होंने ये कहा था। बाकी कमीशन आप देख लीजिए, अशोक मेहता कमीशन पंचायती राज से रिलेटेड है, पंच कमीशन सेंटर स्टेट से ही और सरकारी कमीशन भी सेंटर स्टेट से ही रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एजी ऑफ इंडिया से क्वेश्चन पूछा है। तो देखिए एजी ऑफ इंडिया का क्वेश्चन यहाँ पूछा और आगे भी आप चल के देखेंगे कि बार बार जो है एजी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो हमें यहाँ से एक थीम मिलती है कि एजी जो है, एजी कैग जो है आपके इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसके articles and all information related to AG should be known to you. हमारी इस सीरीज़ को शुरू करने का मकसद यही है कि हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है आइडेंटिफाई कर सकें और उनके आ, उसी पेरीफेरी के अंदर हम तैयारी आपकी कर सकें। और इस क्वेश्चन को आप देख लीजिए, only one person is only one option is correct. Then come to the next question. तो 2019 के जितने भी क्वेश्चन आए थे वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब आइए 2018 के अंदर हम क्वेश्चन देखते हैं कि first session of constituent assembly. तो पहला सेशन जो है 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। तो देखिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में थोड़ी सी डिटेल हम देख लेते हैं कि कब <clears throat> ये फॉर्म हुई थी। 1946 के अंदर बनी थी। टोटल मेंबर इसके 389 थे, जिसके अंदर टू नाइन्टी सिक्स जो है ब्रिटिश इंडिया के थे और 93 जो है प्रिंसली स्टेट्स के थे। टोटल टाइम जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में लिया था two year eleven month and eighteen days, total eleven sessions लिए थे। ठीक है, इसकी बहुत सारी कमेटीज़ हैं, उनको आप नज़र मार लीजिएगा, लेकिन थोड़ी सी जो कंफ्यूजिंग और टफ सी हैं थोड़ी वो है फंडामेंटल राइट सब कमेटी, जिसको चेयर हेड किया था जे बी कृपलानी ने। रूल्स एंड प्रोसीजर स्टीयरिंग और नेशनल फ्लैग के ऊपर जो कमेटी बनी थी उनको चेयर किया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से रिलेटेड जो है आप सारे डायमेंशंस देख लीजिएगा, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से क्वेश्चन काफ़ी बार पूछते हैं। Under which article of Indian Constitution can the speaker allow any member of the house to speak in his her mother tongue? So right answer is 121. तो देखिए बहुत बार जो है ये वाला क्वेश्चन जो है आपसे पेपर में पूछा गया है, एच एस में, अलाइड में, एन टी में, बहुत रिपीटेड जो है क्वेश्चन ये कमीशन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स नहीं है, उनकी आगे डेट्स दी हैं। तो ये जो है आपका सारी अमेंडमेंट्स और उनकी ये रिगार्डिंग डेट्स जो है वो सारी करेक्ट हैं, तो ऑल आर करेक्टली पेयर्ड। देखिए फिफ्टी सेकंड अमेंडमेंट टेंथ शेड्यूल के बारे में दिया जो कि दल बदलू कानून है, एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में बात करता है। Forty second amendment nineteen seventy six most important amendment of the Indian constitution. Then comes thirty first amendment जिसके अंदर लोकसभा की सीट पहले फाइव ट्वेंटी फाइव थी और इनको फाइव फोर्टी फाइव किया गया था। और ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट नाइनटीन सेवेंटी वन जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर दो जो है मेन चीज़ें बात कही गई थी कि पहला था कि parliament can amend any part of the constitution including fundamental rights, और दूसरा जो पॉइंट था कि parliament has to give the consent to the constitutional amendment bill. Then come to the next question, power of judicial review in India is enjoyed by whom. काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है कि ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट अलोन होना चाहिए, लेकिन इसका आंसर जो है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों के पास जो है जुडिशियल रिव्यू की पावर है। Then we will see our next question. Article 1 of the Indian Constitution describe India as union of the states. Okay. Then come to who was the first Muslim president of INC? So right answer is Badruddin Tyabji. तो देखो आईएनसी के जितने भी सेशंस हैं उनको किसने हेड किया है, कब उनकी डेट है, जो इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसके ऊपर आप थोड़ा सा अच्छे से देखिएगा, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये भी एक थीम है, ये भी एक टॉपिक है जो रिपीटेड है, ठीक है। आ, उसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। How many members were there in constituent assembly of India? So right, ये अभी हमने ऊपर भी देखा था और देखा हमने कि पिछले उस वाले पेपर में भी था और अभी ये फिर से है। तो बेशक पहले ये वाला पेपर है वो बाद में, तो मतलब रिपीटेड है, थीम्स जो हैं रिपीटेड है। फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट के बाद देखो फिर से सेम क्वेश्चन जो है वो है वही यहाँ पर है। By which amendment education was made subject in the concurrent list? तो forty second amendment. Then come to our next question. All new All India services under Article 312 can be created by whom? So right answer will be Rajya Sabha. Then come to the next question. No tax can be levied or collected without the permission of Parliament. तो स्टूडेंट्स हमें यहाँ से एक बात तो क्लियर है कि पार्लियामेंट चैप्टर जो है वो अलाइड के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Then come to the next question. Governor in the state hold the office during the pleasure of president, ठीक है। प्रेसिडेंट जब चाहे गवर्नर को रिमूव जो है उनके ऑफिस से कर सकते हैं, ठीक है। तो आप मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स के अंदर कि ऑफिस ऑफ गवर्नर जो है वो हमने कहाँ से लिया है, ठीक है। Then come to the next question. Judges of High Court can be appointed in consultation with the governor of a state concerned is the right answer. Then our next question is by which amendment of the constitution state legislative council can be created or abolished? Article 169 काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है ये, बहुत बार इस क्वेश्चन को पूछते हैं। और सिक्स स्टेट्स के अंदर जो है इस टाइम लेजिस्लेटिव काउंसिल काउंसिल है और सिक्स स्टेट कौन कौन सी हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, Andhra Pradesh, Karnataka, Maharashtra, Bihar, UP and Telangana. Then come to the next question. How many members of the state legislative council can be nominated by the governor? So right answer is one by six. Who has given the power to increase the number of judges of the Supreme Court? So its right answer is Parliament. इस टाइम टोटल स्ट्रेंथ जजेस की कितनी है? So that is 33 plus 1 34, यानी कि एक जो है CJI है। Then our next question is which under which article of constitution can a judge of high court be transferred? Article triple two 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 two. देखिए आर्टिकल से भी अभी बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं रिसेंटली एच एस के अंदर पूछे गए थे और बहुत चांसेस हैं कि अलाइड के अंदर भी आर्टिकल से क्वेश्चन जो है हमें देखने को मिलेगा। Then come to our next question. The idea of DPSP has been borrowed from the constitution of which country? So right answer is Ireland. Communist Party of India Marxist was found in which year? यानी कि सीपीआईएम कब बनी थी? सो राइट आंसर इज 1964। ये सीपीआई का ही पार्ट थी पहले। और सीपीआई आपकी कब बनी थी? Communist Party of India that is 1925 Kanpur में बनी थी और एम एन रॉय ने काफ़ी इंस्ट्रूमेंटल रोल जो है इसकी फाउंडेशन में प्ले किया था। Then come to our next question. To be recognise as a national party in India, party must have secured the previous election at least. देखिए तीन ऑप्शन गलत है, इसका आंसर जो है आप कमेंट में लिखिएगा कि नेशनल पार्टी और स्टेट पार्टी के लिए क्या क्राइटेरिया है, कितने परसेंट उनको वोट्स चाहिए, कितनी स्टेट्स में चाहिए, कितनी या लोकसभा में चाहिए राज्य और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, इनमें डिफरेंट एरिया में कितने वोट जो इनको चाहिए, कमेंट में इसको आप आंसर कीजिएगा। Then come to our next question, which article of Indian constitution provides the right to form a political party. तो देखिए right to form political party जो इनमें से किसी में भी नहीं है, क्योंकि 132 जो है एपलेट जुरिस्डिक्शन की बात करता है। आर्टिकल 111 जो है president assent to the bill, जो भी यानी कि प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के पास जब बिल आएगा तो वो उसके साथ क्या कर सकता है, उसको सस देखो उसके तीन टाइप की वीटो उसके पास अवेलेबल होती है वहाँ पर, वो उनको यूज़ कर सकता है कि एक एब्सोल्यूट वीटो के अंदर वो अपने पास बिल्कुल ही रिजेक्ट कर देगा कि बिल को रिजेक्ट कर दिया, सस्पेंड सस्पेंसिव वीटो के अंदर उसको रिकन्सिडरेशन के लिए भेजेगा। तो ये जो है, और पॉकेट वीटो के अंदर कुछ भी नहीं करेगा, ठीक है। आर्टिकल थर्टी तो इसका राइट आंसर जो है आपके पास किसके अंदर जो है आप पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म कर सकते हैं, तो right answer will be nineteen one C के अंदर जो है आपके पास ये है। Then come to our next question, what does article twenty one A of the Indian constitution deals with the? So it deals with the free and compulsory education to all the children aged between six to fourteen years. पहले जो ये डीपीएसपी होता था, फिर बाद आ, आ, देखा कि उसको जो है फुलफिल गवर्नमेंट जो है नहीं कर पा रही थी, तो उसको फंडामेंटल राइट बना दिया ताकि कंपलसरी कर दिया, ठीक है। और अब जो है छः से चौदह साल के बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन जो है फंडामेंटल राइट है, ठीक है। Among the various types of the question asked during the question hour in parliament, state question is related to above. State question के अंदर जो है आंसर जो है आपको मिनिस्टर की तरफ से ओरली आता है, ठीक है। Then come to our next question, what is who is the sole authority decide whether a bill is money bill और not? So right answer is speaker of Lok Sabha. Then our next question is who is known as the first law officer of the government of India? Right again AG. देखिए एजी के ऊपर पहले भी क्वेश्चन था, फिर से क्वेश्चन है, तो ये रिपीटेड थीम्स हैं, ठीक है। एजी तो मैंने पहले कहा था आपको, एजी, कैग, दीज और टॉपिक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. तो आजकल एजी कौन है हमारे? आजकल है आर वेंकट रमन। फर्स्ट एजी कौन थे? एम सी Setalvad, ठीक है। तो ये जो है आप, और एजी बनने के लिए क्वालिफिकेशन क्या है, अगर आप सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए की पोस्ट के लिए जो है एलिजिबल हो चीफ जस्टिस के लिए, तो आप जो है इसके लिए भी एलिजिबल रहेंगे। Then come to the next question, what exclusive power does article 312 of the constitution of India borrowed upon the Rajya Sabha? So right answer is to introduce a bill for the creation of a now All India Service. Our next question is chapter 4A of the constitution deals with the fundamental duties, the right uh, answer. Then uh, come to the next question, who was the first governor general of independent India? तो देखिए right answer Lord Mountbatten. But जब बात आती है कि who is the first first क्या <clears throat> governor Indian governor general, so right answer is C Rajagopalachari, ठीक है। और श्री राधा एस राधाकृष्णन जो हमारे first vice president of India भी रहे हैं। Next question is who was the speaker of first Lok Sabha? So right answer is G V Mavalankar. Article 93 के अंदर जो है स्पीकर के बारे में बताया गया है। और देखिए बाकी जो डिटेल्स आप स्पीकर के बारे में देख लीजिएगा। आजकल जो करंट स्पीकर हमारे हैं वो हैं ओम बिरला। हम इस थोड़ा सा हम ना वो पूरा अगर डिटेल में जाएंगे तो चीज़ें जो हैं वीडियो जो है काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो इसलिए हम इनको जल्दी जल्दी कर रहे हैं। Who elects the vice president of India? So right answer is member of parliament in joint sitting, joint sitting यानी कि दोनों हाउसेस के मेंबर जो हैं साथ बैठ के इलेक्ट करते हैं वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। Then come over, अब हम 2016 के अंदर क्वेश्चन देखेंगे। First question is which one of the following statement is incorrect with regard to the preamble of Indian constitution? So its right answer is it defines the state as the sovereign socialist secular sectarian democratic republic. Okay, so then we come to our next question, which one of the following is not stated in the right to freedom as enshrined in the constitution of India? So freedom to protest की कहीं भी हमें ऐसी छूट नहीं मिली है। By which constitutional amendment right to property was abolished? So right answer is 44th के अंदर जो है इसको डिलीट कर दिया गया था। उससे पहले ये फंडामेंटल राइट होता था, पहले फंडामेंटल राइट हमारे पास 7 थे ओरिजिनली, अब हमारे पास 6 है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास आर्टिकल मैच करने आपने, तो फाइनेंस कमीशन जो आपका आर्टिकल नंबर 280 है, यूपीएससी जो आर्टिकल नंबर 315, इलेक्शन कमीशन 324 में बात करी गई है, और commission for the backward classes जो है 340 में इसकी बात करी गई है। Next question, who among the following are not the members of the electoral college for the president of India? So right answer is elected member of legislative council जो है इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। बाकी elected member of legislative assembly of the state भी पार्टिसिपेट करती हैं, elected member of the Lok Sabha participate करते हैं, elected member of the Rajya Sabha भी इसमें पार्टिसिपेट जो हैं आपके पास करते हैं। Then come to our next question, which of the following is incorrect with regard to the vice president of India? So D option is wrong, he can be remove from his office by impeachment. So impeachment के थ्रू जो है प्रेसिडेंट को अपॉइंट किया जाता, रिमूव किया जाता है। और बाकी ये जो ए बी सी हैं ये बिल्कुल ठीक है कि जब प्रेसिडेंट नहीं होंगे तो वाइस प्रेसिडेंट ही आपके जो हैं एक्ट करेंगे। President, he is the ex officio chairman, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। He is the elect elected by electoral college comprising of the members of the parliament, ये भी हमने थोड़ी देर पहले ही देखा कि जॉइंट सिटिंग के अंदर जो है इसको अपॉइंट करते हैं वाइस प्रेसिडेंट को। Then the Rajya Sabha can delay the passage of the money bill for a maximum period of चौदह दिन के लिए ना, फोर्टीन वीक्स के लिए, टू वीक्स के लिए, यानी कि फोर्टीन डेज़ के लिए जो है राज्यसभा डिले कर सकती है। मनी बिल अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है, एच एस में भी काफ़ी बार पूछा गया। मनी बिल एक सौ दस आर्टिकल के बारे में बात करी गई है। ओनली सिर्फ लोकसभा के अंदर हम इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, ज्वाइंट सिटिंग अलाउड नहीं होती है, स्पीकर का डिसीजन फाइनल होता है, President prior recommendation is necessary to introduce the bill, और Rajya Sabha can not amend bill, but ये जो है रिकमेंड कर सकते हैं। Then which of the following is the correct chronological order of the office held by the speaker of Lok Sabha. देखिए स्पीकर का मैंने बताया था कि रिपीटेड थीम के ऊपर बार बार स्पीकर से क्वेश्चन पूछते हैं, तो इसलिए आप जो है स्पीकर को अच्छे से कवर कीजिएगा। तो इसके अंदर वही है फर्स्ट क्वेश्चन, मतलब इससे अगर आपको पहला मालूम है तो आगे आपको इन औरों का होना मालूम नहीं, ज़रूरी नहीं है उससे, क्योंकि जीवी मावलांकर सबसे पहले थे तो उसी बेस के ऊपर जो आपका आंसर जो है, बट दो जगह जीवी मावलांकर है तो आप जो है थोड़ा सा स्पीकर के जो है आप देख लीजिएगा, ठीक है। Then come to our next question, which one of the following is the biggest committee of the Lok Sabha? So right answer is C, estimate committee is the biggest committee, because इसके अंदर जो टोटल मेंबर रहते हैं वो रहते हैं थर्टी मेंबर्स, तो और ये सारे लोकसभा से ही होते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी ऊपर भी क्वेश्चन पूछा गया था, फिर से यहाँ पर क्वेश्चन है, लोकसभा में पंद्रह लोकसभा के पंद्रह मेंबर होते हैं, राज्यसभा के सात होता है, और टोटल जो होता है बाईस मेंबर होते हैं इसके अंदर, ठीक है। चेयरमैन जो है स्पीकर अपॉइंट करता है। Then our next question is which of the following is incorrect statement with the regard to the right to freedom of religion. So ji freedom of conversion जो है इन में बात ये freedom right to freedom of religion में नहीं दिया गया है कि तुम कन्वर्ट करने की जो फ्रीडम है वो नहीं मिली है। Next question, voting in age voting age in India was reduced from twenty one to eighteen years by the which constitutional amendment? So right answer is sixty first constitutional amendment. और बाकी अमेंडमेंट भी आप इनके बारे में देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान आपको मालूम होना चाहिए। जैसे कि सेवेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में नेपाली, कोंकणी और मणिपुरी लैंग्वेज जो है आपके एट्थ शेड्यूल के अंदर जो है वो डाली गई थी, और नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट के अंदर बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली जो है एट्थ शेड्यूल में डाली गई थी। और टोटल लैंग्वेजेस जो है वो हमारे पास जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं वो हो गई हैं twenty two. Then our next question is which one of the following is the recent addition in the EVM by the Election Commission of India? So NOTA, none of the above is the recent addition. Then which one of the following is uh, not the classified category of the party according to the ECI? So national party भी होती है, रीजनल पार्टी होती है, स्टेट पार्टी होती है, बट ये रजिस्टर्ड या अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी ऐसी कोई भी क्लासिफिकेशन नहीं है जो ECI ने प्रोवाइड करवाई। What is the full form of PIL? तो PIL पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये जो है हमने अमेरिकन जुडिशरी से ये वाला कॉन्सेप्ट जो है हमने अपनी जुडिशरी में इनकॉर्पोरेट किया है। Which one of the following is not the subject of the concurrent list? तो देखिए एग्रीकल्चर नहीं है, और बाकी हमने जो है देखो ये वाले लिस्ट हमने ऊपर भी डिस्कस करी थी कि लिस्ट जो है रिपीटेड क्वेश्चन जो है लिस्ट से भी हमें देखने को मिलते हैं। Then our next question is which one of the following state does not have a bicameral legislature? तो हिमाचल प्रदेश में नहीं है और बाकियों में अब देखो तो जम्मू कश्मीर में भी नहीं है, because Jammu Kashmir में आपको मालूम है अब यूटी बना दी गई है। तो हिमाचल प्रदेश ये थोड़ा पुराना क्वेश्चन पेपर है तो इसलिए यहाँ पर जम्मू कश्मीर भी इंक्लूडेड है। तो right answer according to the answer की is Himachal Pradesh. Which of the following match the following and choose the correct answer from the given course. देखिए फिर से आर्टिकल से क्वेश्चन है, तो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज जो है आर्टिकल 32 के अंदर मेंशन है। यूसीसी आर्टिकल 44, यूसीसी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत चांसेस हैं कि अब की बार पेपर में पूछा जाए। फ्री लीगल एड 39 ए के अंदर, और यूसीसी किस स्टेट ने जो है अभी अडॉप्ट किया तो इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं, तो कौन है वो स्टेट? उत्तराखंड। ठीक है। Special provision for Jammu Kashmir, ये article 370 as you all know very important. Next question, right to education is included under which article of the Indian constitution? तो आर्टिकल 21 ए, और ये पीछे भी हमने सेम क्वेश्चन शायद अमेंडमेंट से था सिक्स टू फोर्टीन ईयर के लिए जो है जिसके अंदर कंपलसरी की गई थी एजुकेशन देना, वो हमने ऑलरेडी जो है वो क्वेश्चन देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of the Planning Commission of India? New name क्या है? नीति आयोग जो है अब न्यू नेम रखा गया। और एक ये क्वेश्चन था कि match the political party with election symbol and choose the correct answer from the given code. तो आप जो है इसके अकॉर्डिंग जो है ये देख सकते हैं। बीजेपी का तो आपको मालूम ही है कि लोटस है, तो ये जो है आंसर इसका रहेगा बी। तो आइए इसके अंदर जो है अभी हमारा जो है ये <clears throat> वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। तो अगली हमारे जो है देखो हमने जियोग्राफी के हमने कंप्लीट कर लिए, पॉलिटी के हमने जितने भी क्वेश्चन अलाइड के अंदर जो है पूछे गए थे वो कंप्लीट कर लिए। अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर आप बताइएगा कि इकोनॉमी को करें या फिर आ, या फिर या फिर हम जनरल साइंस को करें। सो कमेंट कीजिएगा, उसके अकॉर्डिंग ही हम इसी सीरीज़ के हम कंप्लीट करेंगे धीरे धीरे। ठीक है, ऑल the best आपके एग्ज़ाम के लिए। ठीक है।